हलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल आज देखे फ्रेंड्स मैं आप लोग के लिए बहुत ही खोपसूरत रेविड बनाना बताऊंगी बहुत ही प्यारा है एक सिंपल पट्टी से सिर्फ देखे मैंने हाप एक चौकोर पट्टी बनाया है इसे से आप लोग को रेविड बना सब्सक्राइब ना बताऊंगी बहुत ही प्यारी है तो फ्रेंड्स इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चब्विस बंदेश डालने के बाद मैंने अपर दोनों साइट से उल्टा-उल्टा बनाई किया यहाँ पर मैंने थ्रेपलाइब लिया है और नौ नंबर के मैं सम sulla ужеbles कि नॉर्मन भून चंग के तो । 26 मदे डालने के बाद यहां पे हम लाइन के बात कर लेते हैं कि हैं भिधकर हमने कित्नी लांद कर लान बनाई है तो शोलिए मैं आप dice dank you हैं आपको यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारह तेरह चौदा पंद्रह सोलह सत्रह टरह टरह निस बीस इक्टेश वाइस टेश चौबिस टोटल हमने यहां पे चौबिस फंदे लेके और यहां पे चौबिस लाइन हमने बनाई है चौबि अब इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए हमें थोड़ा से कॉट अब देखिए फ्रेंड्स हमने आपे 24 लाइन बनाने के बाद यहां पे हमने यह फंदी को बंद कर लिया ठीक अब आपको ऐसे तीन मार कर लेना है आप से टी पिन भी ले सकते हैं या तो चौग भी ले सकते ह अब हमने इस पर देखिए कैसे क्या करना है इसको अपने ऐसे डावल फोल्ड कर लेना है या यह देखिए हमने ऐसे मोड लेना है ठीक ऐसे मोडने के बाद फिर हमने देखिए यहां पर फोल्ड करने के बाद हम यहां पर एक मार कर लगाएंगे यहां पर जहां से हमने फोल ठीक, इसको ऐसे लगानी के बाद, अब इसको हम कैसे फोल्ड करेंगे देखिए, थोड़ा सा जून करके फिर मैं आपको दुख करेंगे, ये दोनों ऐसे, ठीक, अब इसको आपने ऐसे फोल्ड करना है, अब देखे फ्रेण्स हमने यहाँ पे भी मारकर लगा लिया, आपको यहां पे ऐसे करने नहीं हम ईसे निसान बन जाएसी ऐ सोग करेंगह αदसे और आप यहां यहां पे इसके पर जोल्न करने डाले यहां आपको देकी आरा हमने यह दागे को डाल लिया है अ यहां जब आप ऐसे करेंगे, तो यहां पे हमारी एक लाइम बन जाएगी, ठीक, अब यहां से मारकर को ऐसे निकाल देंगे, ध्यान से देखिएगा, अब यहां से मारकर को ऐसे निकालेंगे, निकालने के बाद आपको देखिए, आराम से एक एक धागे में, यहां पे देखिए, जो हमने ऐसे फोल्ड किया है, यहां पे हमारा यह ऐसे देखिए, बन के आ जाएगा तीर्चा, तो इसमें आपको ऐसे तीर्चे में एक एक धागे में देखिए, उपर से ही, हम यह देखि आपको ऐसे ही सिलाय करते हुए जाना है देखें पीछे की साइड घह देखिए दहागे को नहीं लिया है बस ये हम आगे की साइड से ही देखिए ऐसे ही तिरचा यहां तक ले के जायेंगे देखिए हम यहां तक आ गए अब फिर इसको देखिए में धागे को ऐसे निकाल लेना है धागा आप जो डालेंगे बड़ा लेंगे क्योंकि इसी धागे से हमने पूरी यहां पे सिलाई करनी है आप देखिए यहीं से हम यहां यहां चीज गमार अप ऐसे हिो झाट Nh्ट लेके ऐसे तिरछा चल जाएंगे जब आप बनाएंगे जब आप ऐसे फोल्ड करेंगे जब आप मोड़ेंगे ऐसे तो यहां पे एक हमारा निशान सा बन जाएगा अब देखिए अपने इधर भी ऐसे एक एक टाके लगाते हुए इस साइड भी आ गये अब इसको हम दीरे दीरे ऐसे धागे को निकालेंगे अब को ज्यादा नहीं खिच न यह देखिए बहुत इजी है बस आपको सिलाई पे ध्यान देना है बस अब देखिए फ्रेंड्स हमने यह देखिए इधर से सिलाई करते हुए ऐसे हमने सिलाई करके देखिए ऐसे फिर ऐसी किया ठीक ऐसे और ऐसे अब देखिए आपको क्या करना है यहाँ पे हम आप लोग को समझाने के लिए यह मारकर ऐसे फिर्शर लगा देते हैं अब यहाँ पे हमने इसी के सीधे देखिए हमने इसी के सीधी में एकदम मारकर अटाते हैं यह देखिए एक-एक ऐसे लाइन करते हुए जहां से देखिएगा एक-एक देखिए हमने यह जो मराया पर फंदा बना हुआ है उसमें डालते हुए हम जैसे देखिए आपको देखिए उपर नीचे नहीं फंदा करना है नहां पर हम सेल रहे हैं देखिए उसी लाइन में आके जहां से हमने यह सुरू किया थी यह देखिए यह पर आप अज़िए अभुआज अपर आप यह देखिए यह कुछ आई अब देखिए फ्रेंड्स हमारा यह कुछ आए अब ने यहाप पर रूई लेना है रूई लेकर फिर अभी देखिए इसको आप यह देखिए जब आप ऐसे खीचेंगे तो यह हमारा ऐसे कुछ बन जाएगा अब यहाँ पर देखिए रैबिट के फेस के लिए हमने यहाँ पर कॉटन यानि रूई या तो आप चोटे-चोटे जो कपड़े के कतरन होते हैं उसको भी डाल सकते हैं या तो उन के जो हम पॉम होता है यह देखिए पूरा यह पुपी हो जाता है यह तकुछ अ देखिए यहां पने फेस बनने का है यहां पे हम इसको ऐसे भर दिनगे ठेक भरने के बाद हम इसको ऐसे खीचिंगे यह देखिए खीचनी के बाद यहां पर हमारा यह ऐसा गोल सा फेज बनके आ जाएगा इसको अपने ये जो येर है इसको हम ऐसे कर देंगे ताकि ये आगे की साइड ऐसे रहे ठीक इसको थोड़ा समने देखिए एक राउड यहां से ऐसे गुमा लेना है अब यहां पर देखिए हमने इसका कान जो है देखिए इसके कान को नहीं ये जैसे आगे की साइड जुका रहा है इसके लिए हमने क्या करना है देखिए चिता देखिए प्यारा बनके और कितना इजी है फ्रेंट्स इसको हमने देखिए ये आगे की साइड से हम ऐसे करते हुए ये देखिए ये की यह देखिए इस लो में ऐसे सीला पर यागे की साइड हो जाएगा और सिरव हम इस साइड से भी ऐसे यह देखिए यह हमारा कि तप्यारा यह देखिए बनके आया है अब देखिए हमने हापे भी कॉटन भरना है अब हमने देखिए रूई ले लिया है इस पैसिम खूर लेते हैं अब हम देखिए इसे कुलने की बाद अब हम देखिएगा इसकी सिलाहिम ने कैसे करनी है एक एक चैन में लेते हुए हम इसके सिलाई करें हैं इसे दोनों पार्ट को पकड़ते हुए बराबर इसके बराबर दोनों पार्ट को लेते हुए दोनों पार्ट के यहां तक हम सिलाई कर लिया अब यह वाला पार्ट है जो हमारे बैक साइड इसको हम ने इसको गुलाई में सिलाई करना है तो देखिए यहां से हम ऐसे एक एक देखिए चैन में डालते हुए हम देखिए ऐसे भागा डालेंगे अरे स्वारी सुई लास्ट तक हम ऐसे इसको यहां तक लेकर आना है अगर आप लोग हो सकेगा तो थ्री प्लाई या ऐसे रेसे वाले उल से बनाएंगे तो बहुत ही प्यारा नॉर्मल उल से भी अच्छा लगेगा लेकिन ऐसे में तो बहुत ही जैसे रेडिमेट की तरह लग रहा है एक दम साइनिंग कर रहा है देखिए इसको ऐसे देखिए इसको ऐसे हापे गुलाई में सिल लिया ठीक हम इसको दो से तीन बार ऐसे अपका कर देंगे ताकि हमारा यह खूले ना इसको भी हम यह पर छोड़ेंगे क्योंकि यहां पर भी हमें पॉम पॉम लगाना है चीक तो इतना आप लोगों समझ में आ रहा हो गए यह देखिए मारा फेस और यह इसकी बाड़ी अभी हमें आप इसकी नोज और आई बनाएंगे आई यह देखिए up точно इसके फेस पहां पर नेकी ब्लै만 कर की बिंदी लगा दिया और यहां पर देखिए ऑEO में कर देैंगेन पूरत लग रहे फ्रेंट्स नॉर्मल सी मैंने यह पूम-पूम बनाई है देखिए अपने चारों फिंगर पे तीन से चार बार लपेट के फिर मैंने धागी को बांद के बीच में और कट कर दिया ठीक अब देखिए किती प्यारी यह लग रहे फ्रेंट्स तो आप जरूर इ करेंगा कि यह कैसी लगी आप लोग इसको बच्चों के लिए गिप्ट भी कर सकते हैं और ऐसे अपने शोप देखिए सोकेस में भी रख सकते हैं इसके पहले मैंने आप लोग को चिडिया बनाना बताया था टेड़ी बीयर बनाना बताया तो जो की बहुत ही प्यारा जाद लाइक करें शेयर करें नहीं चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू देखिए ऐसे बैटता भी है